नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि pre matric और Post matric क्या होता है, दोनों में क्या अंतर है। काफ़ी बार छात्रों के कमेंट आए थे, हमने जब स्कॉलरशिप के लिए आवेदन करना बताया था तो उसमें आपको सेलेक्ट करना पड़ता था कि pre matric और Post matric. काफ़ी सारे छात्रों ने कमेंट किए थे कि सर pre matric और Post matric के रिगार्डिंग एक वीडियो बनाइए। इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, जो भी डाउट है आपका pre matric क्या होता है, Post matric क्या होता है, pre matric के अंतर्गत कौन से क्लास आते हैं और Post matric के अंतर्गत कौन से क्लास आते हैं, सारा डाउट क्लियर करेंगे। वीडियो को एक लाइक करके सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे इस तरह का अपडेट पाने के लिए। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं pre matric होता क्या है। देखिए pre matric के अंतर्गत जो है वैसे वर्ग आते हैं जैसे प्रथम से लेकर टेंथ तक, अगर आपने टेंथ तक है तो उस समय आपको जो है pre matric सेलेक्ट करना होता है। अगर आप टेंथ पास आउट जब कर जाते हैं और टेंथ के बाद चाहे आप इलेवेंथ ट्वेल्थ उससे आगे जो भी हायर एजुकेशन आप डिग्री लेते हैं तो उसमें आपको जो है Post matric सेलेक्ट करना होता है। तो ये अंतर था आपको प्री और Post matric में। काफ़ी सारे छात्रों का ये भी डाउट था कि क्या pre matric के अंतर्गत वन से लेकर नाइन्थ तक के ही क्लास आते हैं, तो ऐसा नहीं है। देखिए वन से लेकर टेंथ तक अगर आप टेंथ में स्टडी कर रहे हैं तो उस समय आपको जब भी ऐसा कोई फॉर्म आता है उसमें आपसे पूछा जाता है कि pre matric और Post matric होता है। तो अगर आप टेंथ में एडुकेशन ले रहे होते हैं तो उस समय आपको pre matric ही सिलेक्ट करना है। जब आप टेंथ पास आउट हो जाते हैं उसके आगे इलेवेंथ ट्वेल्थ उससे आगे जो भी आपका क्लास होगा, जो भी कोर्स होगा, वहाँ पे आपको Post matric सिलेक्ट करना है। तो हम मैं उम्मीद करूँगा आपका जो भी डाउट है क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा भी कोई डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।